Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class2 Hindi का अरिहंत वर्कबुक, जिसमें कि आज हम पढ़ने वाले हैं vyakaran, और vyakaran में पढ़ेंगे chapter7 paryayvachi shabd। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना वर्कबुक निकालिए और मेरे साथ-साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि paryayvachi shabd किसे कहते हैं, ठीक है। तो एक वस्तु या प्राणी को हम कई नामों से पुकार सकते हैं। तो एक समान यानी कि एक दूसरे को समान अर्थ देने वाले शब्द को ही हम paryayvachi shabd कहते हैं, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि एक चीज़ है, कोई भी एक वस्तु है या प्राणी है, उसे हम कई नामों से जानते हैं। तो वही जो उसका कई नाम होता है उसे ही हम paryayvachi shabd कहते हैं, जो समान अर्थ देता है, ठीक है। ऊपर कुछ शब्द दिए गए हैं, ये शब्द आपस में किसी ना किसी शब्द के paryayvachi shabd हैं। नीचे दिए गए स्थान पर paryayvachi shabd का जोड़ा बनाइए व लिखिए, ठीक है। अब नीचे में यहाँ पर ऊपर में जो दिया गया है ना, तो इसमें paryayvachi shabd है, जोड़ा बनाना है आपको और लिखना है यहाँ नीचे में, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर शब्द है, एक तो दिया गया है, जैसे है यहाँ पे नयन, तो नयन का paryayvachi क्या है? आँख। ये दोनों का अर्थ समान ही है। अब नीचे लिखना है आपको मेघ, तो मेघ का paryayvachi बादल, ठीक है। तो यहाँ पर है मेघ और इसका paryayvachi बादल। गृह का घर, तो यहाँ गृह भी दिया गया है, गृह का घर। इसके बाद है धरती का पृथ्वी, ठीक है। अब धरती का है पृथ्वी, ठीक है। और उसके बाद है जल का पानी, तो जल का पानी। तो ये सारे paryayvachi shabd हैं, तो ये आपको अच्छे से याद भी करना है, ठीक है। जिसका भी ये सारा देखिए दोनों का समान ही अर्थ है। जल, कोई जल बोलता है तो कोई पानी बोलता है, ठीक है। नीचे दिए गए शब्दों के सामने उनके paryayvachi shabd लिखिए। अब यहाँ पर जो शब्द दिया गया है उसके सामने paryayvachi लिखना है। प्रश्न है तो प्रश्न का paryayvachi क्या होगा? सवाल। यहाँ पे बॉक्स में दिया गया है, ठीक है, सवाल। सूर्य का सूरज, रात का रात्रि, पेड़ का वृक्ष, भोजन का खाना, फूल का पुष्प, ठीक है। उसके बाद शत्रु का दुश्मन, मित्र का दोस्त, ठीक है। इस तरह से बनाना है। नीचे दिए गए शब्दों के सही paryayvachi shabd पर गोला बनाइए। अब जो सही paryayvachi है उस पे आपको गोला लगाना है। तो यहाँ जैसे कि दिया गया है जंगल, अब जंगल है तो जंगल में यहाँ पर तीन दिया गया है। अब इसमें आपको देखना है कि जंगल का paryayvachi क्या होगा। वन है, राजा है, वीरान है, तो जंगल का paryayvachi वन होगा, ठीक है। इस पे हम गोला लगाएंगे।
कपड़ा, तो कपड़ा का पर्यायवाची क्या होगा? बल, वस्त्र और रुई, तीन है तो वस्त्र होगा, इसमें गोला लगाएंगे। chandrama का शशि, मेघ या आकाश, तो क्या होगा? chandrama का पर्यायवाची शशि होगा, तो शशि में गोला लगाएंगे। हवा का पर्यायवाची पवन, अनल, निशा, तो पवन होगा, इसमें गोला लगाएंगे। फिर है लड़की का, तो लड़की का सूत, कुमार या बालिका, तो बालिका होगा, इसमें गोला लगाएंगे। ठीक है, इस तरीके से आपको बनाना है। नीचे दिए गए शब्दों को उनके paryayvachi shabd से मिलाइए। अब यहाँ पर आपका दिया गया है स्तंभ क, स्तंभ ख। अब इस साइड में दिया गया है जैसे कि पर्वत है, तो पर्वत का क्या होगा? पहाड़, पहाड़ के साथ में मिला देंगे। ठीक है, पहाड़ के साथ मिला देंगे। रास्ता का क्या होगा? मार्ग, तो इसे हम इसके साथ मिला देंगे। मोर का मयूर के साथ मिलाएंगे। मृत्यु का मौत इसके साथ, और गाय का क्या होगा? गौ, इसके साथ में, और कुत्ता का कुक्कुड़ इसके साथ में। ठीक है, ये सारे को इसी तरीके से आपको बनाना है। अच्छे से बनाइए और याद कीजिए, क्योंकि paryayvachi shabd याद करना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.